Hey guys यार welcome back to my new another video. So guys यार काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे लाइक जो लेफ्ट आई है वो थोड़ी बड़ी लग रही थी, तो मैं मुझे पहले से भी पता चल रहा था, ये सब चीज़ मैं गौर कर रहा था। तो गाइज एक आर्ट का मैं फंडा बताना चाहता हूँ, लाइक जब तक गलती नहीं करोगे तब तक सीखोगे नहीं, तो गलती भी करना काफ़ी ज़रूरी होता है। सो, गलती से ही कुछ सीखने को मिलेगा। सो गाइज काफ़ी आप लोगों ने कमेंट करा, तो इस चीज़ के लिए आप लोगों को काफ़ी दिल से thank you बोलूँगा यार, क्योंकि आप लोगों ने मिस्टेक पकड़ा और मुझे काफ़ी कुछ प्रोपोर्शन, जो फेस का जो Shading प्रोपोर्शन वगैरह मेरा थोड़ा मुझे काफ़ी मतलब लग रहा था कि वहाँ पर भी मैं मिस्टेक वगैरह कर रहा हूँ, तो ये धीरे धीरे करके मैं अभी मतलब फ़िलहाल ठीक करने की कोशिश किया, बट उतना भी फ़िलहाल मुझे नहीं लगता कि मेरे से ठीक हो पाया, बट जितना हो पाया मैं किया। तो एक बात ही बताना चाहूँगा लाइक कि जब तक गलती नहीं करोगे तब तक सीखोगे नहीं। सो आप लोग इसी तरह डिमोटिवेट मत होना, लाइक और अच्छे से ड्रॉ करो, अब आगे और अच्छे से हम लोग को ड्रॉ करना है। सो गाइज यार पिछले एपिसोड में हम लोगों ने ड्रॉ करा था, लाइक ये देख सकते हो हेयर को ड्रॉ करा था और Hair Tutorial लाया था, बट इस एपिसोड में यार हम लोग ड्रॉ करने वाले ज्वेलरीज को, और काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे देख सकते हो हाईलाइट वगैरह काफ़ी ज़्यादा आप लोग को डिटेल काम करना होगा, तो काफ़ी मज़ा आने वाला है इस वीडियो में। सो आप लोग को टेक्निक्स बताऊंगा कि आप लोग इजीली ड्रॉ कर पाओगे, और बिल्कुल भी सेम टू सेम ड्रॉ करना कोई ज़रूरी नहीं है। लाइक आप ज्वेलरीज को मतलब एक डिटेल वर्क करोगे तो वो काफ़ी एक अच्छा लगेगा, और मतलब आप सेम टू सेम एक एक दाना जो दिख रहा है, एक एक मोती आप लोग को ज़रूरी नहीं कि एक एग्जैक्ट जगह पे ही देना है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। तो मैं जेली रोल पेन का यूज़ करने वाला हूँ, और पहले भी दिखा दिया आपको जेली रोल पेन। और सबसे पहले मैं यार लेयर चलाऊंगा, जो कि एच बी पेंसिल का यूज़ करके मैं फर्स्ट लेयर चलाऊंगा। तो लेयर वाइज Shading करना मस्ट है। तो देख सकते हो मैं लेयर चला रहा हूँ, और पहले यहाँ पे थोड़ा मैं शेड कर लिया, लाइक थोड़ा डार्क वगैरह, लाइक गले के नीचे वाले पोर्शन में उसका जो परछाई पड़ रहा था, तो उसे मैं थोड़ा डार्क पेंसिल का ही यूज करके मैंने डार्क कर लिया था। सो अभी देख सकते हो मैं फिर से यहाँ पे अब अच्छे से डिटेल कर रहा हूँ, लाइक फोर बी पेंसिल का यूज कर रहा हूँ। और हाँ गाइस, जो भी नहीं फिर से और फर्स्ट टाइम आओ या फिर रेगुलर व्यूअर्स हो मेरे, अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा मेरे चैनल को तो कर लेना यार, एक मोटिवेशन मिलता है और आप लोग के लिए अलग अलग मस्त मस्त कंटेंट पे वीडियो लाने का मन करता है। सो ऐसा कुछ है, देख सकते हो मैं फिर इसे ब्लेंड कर रहा थोड़ा डार्क करके। अब मैं इसमें थोड़ा डिटेल वगैरह करूँगा, तो अभी फिर से मैं थोड़ा डार्क पेंसिल का यूज़ करके और थोड़ा डार्क कर रहा हूँ, जो कि उसके आउटलाइन वाला पोर्शन में। तो अभी मैं फिर से ब्लेंड करा। अब मैं यहाँ पे देख सकते हो मैं हाईलाइट दे रहा हूँ, जो कि मैं टॉम्बो मोनो जीरो इरेजर का यूज कर रहा हूँ। अभी पहले हाईलाइट दूंगा, फिर मैं इसमें डिटेल करूंगा, लाइक थोड़ा डार्क पेंसिल का यूज करके फिर से मैं थोड़ा डार्क वगैरह चलाऊंगा जहाँ जहाँ पे ज़्यादा डार्क होगा। तो इस तरह करके मैं डिटेल कर रहा हूँ। तो देख सकते हो, अच्छे से देख सकते हो यहाँ पे टॉम्बो मोनो जीरो इरेजर का काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे काम आएगा। और प्लस में jelly roll pen, white jelly roll pen, उसका भी काफ़ी ज़्यादा मैं यूज़ कर रहा हूँ। उससे और भी ज़्यादा जो चमकीलापन है, लाइक चमकता जो है ज्वेलर्स, वो आ जाता है। सो आप लोग देखना धीरे धीरे करके। फिर मैं इसमें थोड़ा डार्क कर रहा हूँ और थोड़ा कुछ ज़्यादा ही डार्क हो रहा मेरे से, फिर मैं इसे अच्छे से जो जहाँ जहाँ पे ज़्यादा डार्क हो गया होगा वहाँ पे मैं नीडेबल इरेजर का यूज करके वहाँ पे कम डार्क करूँगा। सो देखना आप लोग धीरे धीरे करके ये काफ़ी अच्छा हो जाएगा। सो आप लोग इसी तरह करके ड्रॉ करना काफ़ी जल्दी हो जाएगा। अगर एक एक करके आप लोग डिटेल वर्क करोगे तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा, बट इसमें भी मैं काफ़ी ज़्यादा टाइम लग गया, लाइक एक से डेढ़ घंटे लग गए। और और भी आप अच्छा ड्रॉ कर सकते हो, और भी ज़्यादा आप टाइम दे सकते हो, तो और भी ज़्यादा आपका जो आर्ट वर्क है, आपका जो डिटेल वर्क है वो काफ़ी उभर के आएगा और भी ज़्यादा टाइम दोगे तो। सो ऐसा कुछ है। और धीरे धीरे करके मैं देखना आप लोग लाइक कैसे मैं ड्रॉ करता हूँ और काफ़ी अच्छा होगा। देख सकते हो मैं जो जेली रोल पेन है उसका यूज कर रहा हूँ और फिर यहाँ पे जहाँ पे हाईलाइट वगैरह है वहाँ पे और अच्छे से दे रहा हूँ, तो काफ़ी उभर के आ रहा। तो धीरे धीरे जो नीचे वाला पोर्शन भी जो मोतीज वगैरह लाइक हैं तो वो अगर उस पर भी मैं करूँगा तो वो भी देखना आप लोग काफ़ी ज़्यादा मस्त लगेगा। अगर उसको करने के बाद देखना काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेगा जो ज्वेलर्स है, ज्वेलरीज जो हमारे पास है। तो इस यहाँ पे जो मैं सेट कर रहा हूँ तो काफ़ी मज़ा आने वाला है। इस वीडियो को देखो और इस वीडियो को पूरा अच्छे से देखो और आप लोग भी इसी तरह से ड्रॉ करने की कोशिश करो। कोई भी प्रॉब्लम आता है तो आप लोग ज़रूर कॉमेंट करना। आ, तो काफ़ी एक मस्त वीडियो है, इससे आप लोग अच्छे से ड्रॉ कर पाओगे जहाँ तक मुझे लगता है। और ज़्यादा वीडियो को मैं ऐसा भी नहीं कि बिल्कुल फास्ट कर दिया हूँ, नहीं किया हूँ, लाइक आपको ऐसा किया हूँ कि आप लोग अच्छे से समझ पाओगे, अच्छे से आ, मतलब अगर आप लोग को लगता है कि ज़्यादा फास्ट हो गया, ज़्यादा वहाँ पर नहीं समझ पा रहे हो, तो वीडियो को पॉज करो, पीछे जाओ, बैक जाओ, फिर वहाँ से फिर से वीडियो को चलाओ, फिर वहाँ से ऐसे करके देख के आप लोग ड्रॉ करोगे तो आप लोग को अच्छे से समझ में आ जाएगा। सो देख सकते हो यहाँ पर मैं परछाई दिया जो कि ज्वेलरीज का परछाई था, तो उससे देखना एक उभर के आ रहा, मतलब निकल के आ रहा, लाइक है ना, मतलब एक ज्वेलरीज आ रहा कि हाँ ज्वेलरीज है, तो ऐसा कुछ दिख रहा। और मैं थोड़ा इसमें और डिटेल वर्क कर रहा हूँ, थोड़ा डार्क पेंसिल का यूज करके बीच बीच में जहाँ पे डार्क है वहाँ पे मैं डार्क चला रहा हूँ। तो अभी देखना आप लोग को उतना अच्छा नहीं लगेगा, बट इसमें जब मैं हाईलाइट दूंगा, जब मैं जेली रोल पेन का यूज़ करूँगा, और जेली रोल पेन का मैं जीरो पॉइंट एट वो वाला कर रहा था, ज़्यादा वो नहीं किया, ठीक है, जो कि मैं Sakura jelly roll pen use करता हूँ। तो देख सकते हो मैं यूज कर रहा हूँ टॉम्बो मोनो जीरो इरेजर का और हाईलाइट वगैरह दे रहा हूँ, तो काफ़ी अच्छे से एक लुक आ रहा। बट इसमें अभी और डिटेल वगैरह करना है और डिटेल वगैरह करूँगा, लाइक जेली रोल पेन का भी यूज करूँगा, तो फिर देखना आप लोग काफ़ी ज़्यादा एक अट्रैक्टिव लुक और मिलेगा। सो इस तरह करके मैं ड्रॉ कर रहा हूँ और आप लोग अच्छे से देखो, अच्छे से ऑब्जर्व करो मैं कैसे कैसे कर रहा हूँ, तो आप लोग को भी अच्छे से समझ में आ जाएगा और आप लोग ईजिली ड्रॉ कर पाओगे। सो आप लोग आई थिंक कि आप लोग ये लास्ट एपिसोड है, ठीक है, इस एपिसोड के बाद मैं सोच रहा हूँ कि एक टाइम लैप्स वीडियो अपलोड कर दूंगा जो कि Rashmika Mandanna का रहेगा और वो सिर्फ दो से तीन मिनट का रहेगा, तो एक टाइम लैप्स मैं अपलोड कर दूंगा अगर आप लोग कमेंट करोगे तो वो भी काफ़ी अच्छा रहेगा, तो कर दूंगा। सो ऐसा कुछ है, देख सकते हो मैं हाईलाइट वगैरह दे रहा हूँ जो कि जेली रोल पेन का यूज कर रहा हूँ, तो काफ़ी एक और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव, कभी चमकीलापन आ रहा, लाइक और भी ज़्यादा मस्त लग रहा, अट्रैक्टिव लग रहा। तो इसी तरह करके मैं ड्रॉ किया। अब यहाँ पे भी स्किन को थोड़ा ड्रॉ कर लेता हूँ जल्दी जल्दी, तो इसमें तो कुछ है नहीं।
सो गाइज यार यहाँ पे भी डिटेल वर्क करना पड़ेगा। तो सिंपली यार आप लोग आ, ले, मतलब एक लेयर चलाओ। लाइक मैं फोर बी पेंसिल का ज़्यादा भी हल्का मैं नहीं चला रहा, मैं फोर बी पेंसिल का यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि वो डार्क है, ठीक है, उतना मतलब ज़्यादा भी डार्क नहीं है, मतलब नॉर्मल डार्क है, तो मैं फोर बी पेंसिल का यूज़ कर रहा हूँ। और थोड़ा जहाँ पर लग रहा है कि डार्क है वहाँ पर डार्क करूँगा। तो सिंपली मैं इसे भी ब्लेंड कर रहा हूँ और प्लस मैं आप लोग अच्छे से देखना। और बीच वाले पार्ट में भी मैं एच बी पेंसिल का यूज़ करके, लाइट पेंसिल का यूज़ करके फिर इसे ब्लेंड कर दिया। लाइक फिर से मैं इसमें डार्क करूँगा, थोड़े डिटेल वर्क करना होगा तो आप लोग अच्छे से देखो। और लास्ट में मैं क्या करूँगा, लाइक और भी ज़्यादा जो टेन बी पेंसिल है उसका यूज़ करके और भी ज़्यादा डार्क चलाऊंगा, लाइक अच्छे से रेफरेंस फोटो को ऑब्जर्व करके। सो इसी तरह करके आप लोग को ड्रॉ करना है। और लास्ट देख सकते हो मैं जेली रोल पेन का और टोमो मोनो इरेजर का भी यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, तो एक और भी ज़्यादा चमकीलापन, यहाँ पे भी चमकीलापन है तो उसको भी लाना पड़ेगा, वो हाईलाइट वगैरह देना होगा। तो देखना मैं जेली रोल पेन का यूज़ करके इसे भी काफ़ी ज़्यादा मस्त बनाऊँगा, काफ़ी ज़्यादा चमकीला लगेगा और काफ़ी ज़्यादा एक लगेगा, मतलब डिटेल वर्क लगेगा। तो देखो आप लोग जैसे जैसे कि मैं यहाँ पे देख सकते हो मैं जेली रोल पेन का यूज़ कर रहा हूँ और धीरे धीरे ये करके ये भी बहुत ही काफ़ी अच्छा लगने लगेगा, लाइक देख सकते हो। तो ऐसा कुछ लग रहा और ये बिल्कुल जैसा वहाँ पे बना हुआ है वो ऐसा बना दिया हूँ। और बिल्कुल ही सेम टू सेम, ज़रूरी नहीं कि सेम टू सेम आपको ड्रॉ ही करना है, एकदम बिल्कुल सेम साइज मतलब जगह पे सेम चीज़ ही रहना, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप लोग बस ऐसा करो कि डिटेल वर्क करो, लाइक वहाँ पे बस अच्छा लगना चाहिए, लाइक कि जो ज्वेलरीज़ है वो आप लोग को पता चले कि हाँ ये ज्वेलरीज़ है, चमक रहा है काफ़ी, जो आपका अच्छे से प्रोपोर्शन वगैरह काफ़ी अच्छा होगा तो फिर वो काफ़ी अच्छा लगता है, ज़्यादा कुछ वो करने की ज़रूरत नहीं है। सो यहाँ पर भी देख सकते हो मैं थोड़ा डिटेल वर्क किया, यहाँ पे भी जेली पेन का यूज़ किया था, जो कि अब इसे भी सिंपली यहाँ पे मैं जो एच बी पेंसिल है, जो लाइट पेंसिल है उसका यूज करके मैं इसे ब्लेंड कर लूँगा, तो काफ़ी एक अच्छा एक लुक मिलेगा। सो देखना लास्टली आप लोग फाइनल रिजल्ट देखने को मिलेगा। सो अभी मैं इसे भी और ज़्यादा थोड़ा डिटेल वर्क कर लेता हूँ। सो फाइनली गाइज यार जो हमारा वर्क है वो कंप्लीट हो चुका है। तो लाइक ज्वेलरीज को देख सकते हो, कुछ ऐसा लग रहा, कुछ मतलब काफ़ी मस्त लग रहा। मैं खुश हूँ यार अपने, बट उतना भी आ, मैं उतना भी वो नहीं किया, लाइक और भी ज़्यादा डिटेल वर्क करता और भी ज़्यादा टाइम देता तो और भी ज़्यादा अच्छा लगता, बट आप लोग इतना काफ़ी है यार, काफ़ी एक। तो क्या क्या मैं यूज़ किया था देख सकते हो, जेली रोल पेन का यूज़ करा, like Tombow mono zero eraser का यूज़ करा, नीडेबल इरेजर का यूज़ करा हाईलाइट वगैरह देने के लिए, तो इन सब का चीज़ का यूज़ करा। तो I hope कि इस वीडियो से काफ़ी हेल्प मिलेगा। सो गाइज यार मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट वाले कंटेंट वाले वीडियो में। अभी के लिए बाय एंड टेक केयर।